दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर किसी के पास Gun Licence है तो Gun Licence के स्टेटस को जो है Online Gun Licence है या फिर नहीं है, उसको किस तरह से जो है हम बड़ी ही आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन के द्वारा जो है चेक कर सकते हैं। तो यही हम आज के इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसीजर जानेंगे कि अगर हमारे पास Gun Licence है तो हम घर बैठे ही जो है Gun Licence को ऑनलाइन है या फिर नहीं है किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। आप देख सकते हो दोस्तों, इस तरह का जो है Gun Licence होता है। ये सभी का स्टेट का अलग-अलग Gun Licence है। जो इस तरह का Gun Licence है इसमें मैं आपको समझा देता हूँ, सभी Gun Licence इसी तरह के होते हैं। Gun Licence में आपका पूरा का पूरा जो Gun Licence का फर्स्ट पेज होता है उसमें आपका पूरा का पूरा बायोडाटा लिखा रहता है। सबसे मेन, अगर आपका लाइसेंस जो है ऑनलाइन है तो उसमें एक UIN number यानी यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जो होता है 18 डिजिट का, वही सबसे महत्वपूर्ण होता है। तो इस लाइसेंस में आप देख सकते हो कि जो है 18 डिजिट का UIN number है। अगर आपके लाइसेंस में 18 डिजिट का नंबर नहीं है तो इसका मतलब आपका लाइसेंस ऑनलाइन नहीं है। अगर आपके में 18 डिजिट का जो UIN number है तो इसका मतलब आपका जो लाइसेंस है ऑनलाइन है। परंतु फिर भी हमारे मन में एक सवाल और शंका रहता है कि मेरे लाइसेंस जो है UIN number तो है परंतु फिर भी कि ऑनलाइन है कि नहीं है। तो वो, वो भी मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है UIN number के द्वारा लाइसेंस को जो है चेक कर सकते हो। तो वो भी हम जो है आगे बात करेंगे कि कैसे हम UIN number के द्वारा अपने लाइसेंस का स्टेटस ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। का ऑनलाइन स्टेटस UIN number द्वारा चेक करने के लिए सबसे पहले आप जो भी ब्राउज़र यूज करते हो, चाहे आपके पास फ़ोन हो या फिर लैपटॉप हो, आप जो भी यूज करते हो उसको आपको सर्च बॉक्स में जाके और टाइप कर लेना है arms licence. Arms licence online आपको जो है टाइप करके और इसको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप सर्च करोगे इस तरह का पेज जो है आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें जो फर्स्ट लिंक दिया हुआ है apply online arms licence online, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इस लिंक के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है नेक्स्ट पेज मेरे सामने खुल के शो हो जाएगा। तो उसमें फिर कई ऑप्शन आपको जो है शो कर देगा। तो वहां जाके आप बड़ी ही आसानी से जो है अपने लाइसेंस का ऑनलाइन स्टेटस जो है चेक कर सकते हो। तो इस तरह से पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और इसमें जो है कई ऑप्शन है। यहाँ से आप लाइसेंस बनवा भी सकते हो, बहुत कुछ कर सकते हो, बहुत सर्विस इसमें प्रोवाइड की गई है। तो इसमें जहाँ पर मैंने राउंड सर्किल किया है, अप्लाई here के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही मैं अप्लाई here के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते फिर मेरे सामने जो है कई प्रकार के ऑप्शन इसमें खुल के शो हो जाएंगे। तो उन ऑप्शनों में मेरे एक एक करके ऑप्शन को फिलअप करना है और मेरे को जो है स्टेप बाय स्टेप फिर आगे बढ़ते रहना है। और फिर एक समय ऐसा आएगा जब हमारा UIN number पूछा जाएगा, हमारे को UIN number enter करके और अपना लाइसेंस का स्टेटस जान लेना है। तो फिर इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें दोस्तों आपको state home department oblique DM SDM इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। अगर आपका लाइसेंस इस अथॉरिटी के अंडर बनाया गया है, यानी DM SDM या स्टेट होम इस अथॉरिटी के अंडर आपका लाइसेंस बनाया गया है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है।
जैसे ही हम क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज में फिर आपको जो है कई ऑप्शन जो है ये दिखाई दे रहे हैं, ये आपको फिलअप कर देना है और जो है प्रोसेस को आपको आगे बढ़ा देना है। तो ऑप्शनों में कुछ नहीं है, नॉर्मल है सब। सबसे पहले है कैटेगरी, तो जो कैटेगरी का ऑप्शन है सबसे पहले उस कैटेगरी वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो इसमें फिर जैसे ही मैं इसको ऑप्शन को सेलेक्ट करूंगा, सेलेक्ट करते ही जो है इसमें मेरे सामने जो है कई प्रकार के ऑप्शन, जैसे आप मैन्युफैक्चरर हो, इंडिविजुअल हो या इंस्टीट्यूट हो या स्पोर्ट्स हो या डीलर, तो आपको जिससे भी रिलेटेड यानी जिससे भी आप बिलोंग करते हो वो आपको सेलेक्ट करना है। तो मैंने इसमें इंडिविजुअल सेलेक्ट किया है। इसके बाद में आपका स्टेट, यानी आपका स्टेट आपने जहां से भी लाइसेंस पहले बनवा रखा है और अगर आपने अभी तक लाइसेंस को ट्रांसफ़र नहीं करवाया है, वो जहां से बनवाया है वही लाइसेंस आपका पड़ा है, तो जहां पर आपने लाइसेंस बनवाया है उसी को आपको सेलेक्ट करना है, न कि आपका जो है आपका अपना खुद का स्टेट जो है इसमें सेलेक्ट नहीं करना है। खुद का स्टेट से बनवाया है तो ही खुद का स्टेट इसमें सेलेक्ट करें। इसके बाद में आपको जो है डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, यानी आपने किस स्टेट के किस डिस्ट्रिक्ट से जो है लाइसेंस बनवाया है, तो मैं वो इसमें सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप भी अपना सेलेक्ट करें। इसके बाद में इश्यू ऑफ लाइसेंसिंग अथॉरिटी, तो इश्यू ऑफ लाइसेंसिंग अथॉरिटी में जो डीएम होता है डिस्ट्रिक्ट का, वही उसी के पास इसकी जो है अथॉरिटी होती है, तो इसमें आपको वो सेलेक्ट करना है। इसके बाद में ऑप्शन है सर, सर्विस का, तो सर्विस वाले में दोस्तों इसमें जितने भी जो है ए, सर्विस के ऑप्शन है बहुत सारे दिए हुए हैं। तो हमारे को लाइसेंस का जो है ऑनलाइन स्टेटस चेक करने के लिए आपको नीचे से सेकंड नीचे से सेकंड जो ऑप्शन है वो हमारे को इसमें सेलेक्ट करना है। और भी इसमें अगर आपको कोई और भी ज़रूरत है तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, आप उनका भी यूज करके और कुछ भी जो है आप इसमें देख सकते हो, देख भी सकते हो। इसमें बहुत कुछ ऑप्शन है। यहाँ से आप रिन्यूअल, ऑनलाइन अप्लाई, ट्रांसफ़र, बहुत सारे ऑप्शन जो है इसमें प्रोवाइड कर रखे हैं, तो वो भी आप जो है चेंज कर सॉरी कर सकते हो। यहाँ से आप जो है अपना एड्रेस भी जो है चेंज कर सकते हो, परंतु मेरे को तो सिर्फ ऑनलाइन एक बार मेरा ए, लाइसेंस सही है कि नहीं है तो वो चेक करने के लिए नीचे से सेकंड जो है मेरे को इसमें सेलेक्ट कर लेना है। और जैसे ही मैं सेलेक्ट करूँगा पेज ऑटोमेटिक जो है रिडायरेक्ट होके और नेक्स्ट पेज मेरे सामने खुल के शो हो जाएगा। तो नेक्स्ट पेज में जो हमने इन्फॉर्मेशन फिलिप फिलअप किया है, जैसे हमने जो है अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और हमने जो सर्विस इसमें अप्लाई किया है, यानी ये सर्विस मेरे को चाहिए वही इसमें जो है शो कर देगा। अभी थोड़ा सा यहाँ पर वेट लगेगा, ये आप देख सकते हो अपना जो है जो आपने भरा है वही इसमें शो कर रहा है या कुछ और तो नहीं शो कर रहा है। इसके बाद में जो है पेज ऑटोमेटिक जो है नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। नेक्स्ट पेज में आपको दोस्तों क्या करना है, अपना जो UIN number है वो UIN number आपको एंटर कर देना है।
तो ये UIN number जो है ये आपको जो है आपके पास जो लेटर होगा, लेटर में आपको UIN number लिखा हुआ मिल जाएगा। तो वहाँ से आप देख के और जो है अपना UIN number इसमें जो है इंटर करें। UIN number enter करने के बाद में नीचे जो कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा आपको जो कैप्चा है वो कैप्चा वाले बॉक्स में कैप्चा आपको फिलअप कर देना है और इसके बाद में गेट डिटेल के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं गेट डिटेल के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा ये चीज़ें डाल के, तो मेरे सामने जो है मेरा पूरा का पूरा एड्रेस वगैरह जो मैंने फार्म फिलअप किया है वो मेरे सामने खुल के शो हो जाएगा। तो इसका मतलब कि UIN number से अगर इतना एक्शन हो रहा है तो मेरा जो है प्रोसेस सही है, नहीं तो जो है अगर प्रोसेस नहीं हो रहा है या कोई और है तो आपका फार्म फर्जी भी हो सकता है, यानी आपका Gun Licence फर्जी भी हो सकता है। तो आप बड़ी ही आसानी से जो है इस तरह से चेक कर सकते हो। तो मैंने अपना UIN number डाल दिया, कैप्चा डाल के और गेट डिटेल के ऑप्शन के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही कुछ समय बाद में जो है मेरा जो फॉर्म मैंने फिलअप किया है इस तरह का आप देख सकते हो, ये फॉर्म मेरे सामने खुल के और शो हो जाएगा। इस फॉर्म में क्या है दोस्तों, जो हमने जिस समय हमने फॉर्म भरा था या किसी के द्वारा अप्लाई करवाया था तो जो डिटेलमेंट उसने इसमें डाली है वो आपको पूरा का पूरा आपका एड्रेस हो गया, मो-, मोबाइल नंबर हो गया, आपका नेम हो गया, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर, ये पूरा का पूरा जो है ये दो पेज का फॉर्म आपको खुल के शो हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से अगर आपने कोई भी Gun Licence कहीं से भी चाहे आपने कोई Gun Licence बनवाया है तो आप बड़ी ही आसानी से जो है अपने मोबाइल या लैपटॉप के द्वारा अपने Gun Licence को जो है एक बार ज़रूर चेक करें, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है कि ऐसा तो नहीं है कि किसी ने आपसे पैसे भी ले, ले लिए हो और आपको जो है फर्जी UIN number आपको प्रोवाइड कर दिया है। तो आप इस तरह से चेक करें। और अगर आपने कहीं दूसरे स्टेट में लाइसेंस बनवा रखा है तो उसको जो है आप अपने जो है स्टेट में ट्रांसफ़र करें। जैसे ही आप अपने स्टेट में ट्रांसफ़र करोगे तो वहाँ पर जो है आपके लाइसेंस की अथॉरिटी फिर जो है आपका DM है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के अंदर में चली जाएगी। तो आप जो है कहीं से भी लाइसेंस बनवा रखा है तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट में उसको जो है ज़रूर ट्रांसफ़र करें। वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.
Dosto video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.